A, B, C together do a job in four days A or C की बात कर रहे हैं, कर रहे हैं साड़े चार दिनों में करते हैं तो कर रहे हैं B और C together इस जाब को बारा दिनों में करते हैं then how many days can C alone do the job, तो बहुत आसान है इसमें उत्तर आपको मिल जाएगा 18 days अगर आप mentally calculate कर भाते हैं नहीं कर भाते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ जब आप इन numbers को देखना, 12 को देखा, 4 को देखा, 4.5 को देखा तो मुझे, अगर मैं multiples के बारे में सोच हूँ तो मुझे 36 दिखा एक number जो मैं अपने गवार की unit मानने जा रहा हूँ जैसे मुझे ABC एक साथ देखे, मुझे ABC एक साथ देखे तो मुझे देखा कि ये 9 units per day होगा A और C मुझे एक साथ देखे, जो 4.5 दिनों में कर रहे हैं तो A और C का 8 units per day होगा क्योंकि 4.5 into 8 अगर आप निकालोगे 36 आएगा, B और C की बात करोगे 12 days की बात कर रहे है तो BC लिख रहा हूँ तो ये 3 हो गया अब ज़रा द्यान से देखना मुझे निकालना क्या है मुझे C का alone निकालना है तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूँ तो मुझे क्या मिलेगा 11 यहां पर C कितने हो जाएंगे 2 A मिलेगा B मिलेगा और C कितने हैं 2 अब इस से अगर मैं इसको माइनस कर दो मुझे क्या मिलेगा केवल C यहां पर A B C 3 एक बार है यहां पर A B एक बार है और C दो बार है सब्सक्राइब करने में टाइम लएगा 18 दिन लगें यह तेज नहीं कर रहा हूं इवाक है मेरे और तेज होती है सवाल यह ना कि अपने आप किस तरह से ट्रेंड कर रहो मुझे नहीं पता अपरोच आती होगी जानता हूं लेकिन उसमें भी बेहतरी की जा सकती है कैसे पहली बाद तो आपका reaction fast होना चाहिए कि work unit लेना है तो क्या लेना है दूसरा reaction fast क्या होता है कि आप mentally calculate करो ना इस तरह के सवाल जहां मजबूरी होगी मालिक ना save environment अब इस पॉसिबल एक को फड़ा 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 अगे बढ़ते इस question को करने का फिर मैं बोल रहा हूं alternate तरीका भी है जो आसानी से भी इसका अंसर देदेगा कि